हलो गाईस कैसे आप लोग उम्मीद करता हूँ अच्छी होंगे और आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही खास होने वाला है क्योंकि बहुत ही अच्छी एक कहते है ना जैसी नियत होती है बैसी बरकत होती है तो आपको पता ही होगा एक हमारे थे बाबा का ढाबा तो उनक बहुत ही कम विक्री होती लेकिन हमारे यूटिबर है गौरभाई उन्होंने जो है क्या किया उनका वीडियो बनाके डाल दिया काफी लोग उनकी मदद करने लगे और मदद करने लगे गौरभाई ने पहले अपना डाला था तो उसमें पैसा आ रहा था फिर जो है फोड़ दो हमारेघुसा रहएगा पैसा आता रहेगा पंड़ा जाड़ो गौर एक्वलने देखिए जो है काफी अच्छी तरेके से इसको कवर कर रही थी तोमीडिया भी जो है काफी जो निवह होती है उसको अच्छी तरीके से ही कवर करती है, उसमें दिखाएगा कि जो गौरों थे, उन्होंने ने बाबा का पैशा खा लिया, बाबा यही कर थी कि गौरों यह हमारा पैशा खा गए, और ऐसा हुआ कि जब गौरों ने वीडियो बनाया, तो उनकी सहयता करने के लिए, उनकी हल लगाते हैं कि इसने जो है हमारा पैसा खा लिया अरे भाई अगर उसने आपका परचार किया है थोड़ा बहुत अगर उसे मिल जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं है मैं मानता हूं और इसी हिसाब से पैसा मिल गया उनको और उनकी नियत बदल गई लेकिन कहते ना भगवान की लाठी में जब चलती है ना तो जो आवाज होती वह आवाज नहीं होती लेकिन चल जाती और समझने वालों को समझ में आ जाता है कि क्या हुआ तो वही हुआ जब पैसा मिल गया बाबा को तो उन्होंने क्या किया उन्होंने धाबा की जगे पर होटल खो लिया अब बाबा कहीं लगे जो हमारे मैनेजर थे वो पईसा खा गए फिर से वो धाबे पर आ जाए और तो सुनने माया है कि बाबा जो सुसाइट करने का मन बना लिए सराब में जो है नीन की गोली डालके पी लिए तो उनकी थेवेद गढ़बड हो गई तो अस्वताल में बरती है ब जो है जब होटल खुलता है तो उनके जो है कहते ना भाव जो थे वो सातवे आस्मान पर थे बहुत घमन था पैसे का लेकिन पैसा जो भगवान की लाठी चलती है ना पैसा जो फटाक से घाब हो जाता है तो वही हुआ को रोना ने जो है पूरा धंदा चौपट कर लिया बाबा का ड्या अगर आपकी कोई मदद करता है तो आपको जो है उसका सानवूत करोना है उसके सानवूत करना चाए लूट लगा दे का यह तो हमारा पैसा लूट लिया खा लिया तो ऐसा नहीं है गउरव भाई ने माफ कर दिया बहुत ही अच्छी बड़ी बात बाकि अच्छी चीज है कोई माफी मांगे और माफ ना करें तो ये भी गलत है बाकि गौरों को भी इससे काफी परेशानिया हुई मैंने देखा वीडियोस को जो है वो बंदा रोता था तो मुझे बड़ा खराल वगता था कि किसी गरीब की मदद महीं करनी चाहिए लेकिन क् जो भी आपको गरीब मिलता है उसकी मदद करें बाकि ध्यान रखें हर चीज को एक हिसाब से करें ठीक है तो बाबा जी जो है वो अब सुसाइट करने का मोड बलानी है ये गलत चीज है तो मैं मानता हूं कि जो चीज है जो चीज हो गई है उसको छोड़ दीजे और गौरो है तो बाबा जी में यही जो नहीं है एक ठव़ी और डाब करणा जाएं है तो यही फार? चोटा सा वीडियो है कि बाबा जो थे पहले डाबे पे थे किसी एक आदमी ने उनको एडवर्टाइज कर दिया घमंड बढ़ गया पैसा आ गया होटल खोल लिये लेकिन कहते ना अब होटल खोल लिये पैसा आ गया तो जो गती जिसने सहाय ता कि तो उस पर लांचल लगा द करता हूं तो मिलते हैं आप स्वेगली वीडियो में थाइंक्यू फ्रन धन्राइज है कि अ